How to hide WhatsApp last scene इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप WhatsApp के last scene को कैसे hide करेंगे तो देखिए अगर आप चाहते हैं कि अपना WhatsApp के last scene को किसी को so नहीं कराएं तो वो कैसे करेंगे ये सारी चीजें इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे तो जैसे कि ये हमने open किया तो इसमें कहां पे दिखाई देता है तो इसमें उपर दिखाई देता है last scene so उपर कर रहा है तो इसको आप hide करना चाहते हैं तो फिर कैसे करेंगे तो देखिए आपको WhatsApp श्टार्टिंग से हम बताते हैं आपको जैसे WhatsApp को open करेंगे तो open करते ही उपर में आपको three dot दिखाई देता है तो जैसे आप three dot पे click करेंगे तो three dot पे click करते ही आपको यहाँ पे दिखाई देगा settings की option तो आपको क्या करना है settings पे जाना है जैसे आप settings पे जाएंगे तो आपको जाना है privacy पे जैसे आप privacy पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा last scene and online तो इस पे आपको click करना है इस पे जैसे आप click करेंगे तो who can see my last scene nobody पे click करना है इसके बाद same as last scene इस पे भी nobody पे click करना है इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपका profile photo नहीं कोई देखे तो इस पे जाना है इसको भी nobody कर देना है अगर आप चाहते हैं about को भी किस कोई न देखे तो इसको भी nobody कर देना है अगर आप चाहते हैं status भी आपका जिसे आप चाहें जैसे माई आप जिसे share करेंगे वही देखे तो यह भी यहां से रहने देना है तो इसको अभी माइक जो आपका contact में जो आपका contact save किया हुआ है और आप जिसका contact save किये हुए वही देख सकता है और इसके बाद आपको क्या करना है कि आपकी जो WhatsApp की last thing है वो बंद हो चुकी है तो यही तरीका है यही प्रोसेस है WhatsApp के last thing को बंद करने का तो अगर यहां पर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा